नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है मनीष भारती और आप देख रहे हैं Sanskriti IAS यूट्यूब चैनल। दोस्तों, जलवायु परिवर्तन लगातार हो रहा है। दुनिया भर के वैज्ञानिक इस बात पर अपनी चिंता जाहिर करते आ रहे हैं। कारण बताया जा रहा है ग्लोबल वार्मिंग, यानी कि पृथ्वी का जो टेम्परेचर है या फिर हमारे वायुमंडल का जो टेम्परेचर है वो लगातार बढ़ता जा रहा है। इस वजह से कई तरह की समस्याओं का जन्म हो रहा है, कई तरह की समस्याएं उत्पन्न हो रही है। उसी में से एक जो समस्या है उस पर हम बात करने वाले हैं और वह है ग्लेशियर से संबंधित। आप जानते हैं कि ग्लेशियर जो है यदि वह पिघलता है तो समुद्र का जल स्तर जो है वह काफ़ी बढ़ जाएगा और समुद्र का जल स्तर मान लीजिए यदि बढ़ता है तो उसके आसपास के जो सतह है वह डूब जाएगा, वहाँ पानी आ जाएगा, वह डूब जाएगा। तो संभव है कई सारे जो द्वीपीय देश हैं या वैसे शहर जो कि समुद्र के किनारे स्थित हैं वे सभी डूब जाएंगे, वहाँ का जनजीवन समाप्त हो जाएगा। जैसे मान लीजिए मैं द्वीप का अगर एग्जाम्पल दूं तो भारत के नीचे जो स्थित है दक्षिण में मालदीव, उसकी भी डूबने की संभावना है। और शहर का एग्जाम्पल दूं तो मान लीजिए आप जैसे सिंगापुर जैसे शहर हैं, मुंबई जैसे शहर हैं, तो कहा जा रहा है कि आने वाले समय में यदि ये ग्लेशियर पिघलते रहे तो ये शहरें डूब जाएगी। तो इस पर पूरी तरह से हम आज बात करेंगे और देखेंगे कि कौन सा ग्लेशियर है। तो thwaites glacier, इसे कहते हैं डूम्सडे ग्लेशियर। डूम्सडे ग्लेशियर का क्या मतलब है? डूम्सडे का मतलब होता है कयामत का दिन। अब देखिए, जैसा शब्द ही आपको दिख रहा होगा, कयामत का दिन, ठीक है, डूम्सडे का मतलब होता है। तो ऐसा ग्लेशियर जिसे कहा ही जाता है कयामत के दिन, यानी कि अगर यह ग्लेशियर पिघल गया तो फिर समझ सकते हैं कि कयामत आएगा, यानी कि सब कुछ समाप्त हो जाएगा। समुद्र का जल स्तर जो है वह एकाएक इतना बढ़ जाएगा कि पृथ्वी पर जनजीवन जो है पूरी तरह से समाप्त हो जाएगी। तो इसकी परिकल्पना की जा रही है कि यह जो डूम्सडे ग्लेशियर है वह लगातार तेजी से पिघलता जा रहा है। वैज्ञानिकों ने इसकी स्टडी की है और इस, इसकी स्टडी करने के बाद चौंकाने वाले आंकड़े सामने आए हैं। चारों तरफ जो है अफरा तफरी का माहौल अब हो चुका है वैज्ञानिकों के बीच, लोगों के बीच। सरकारें अपने अपने स्तर पर यह सोच रही है कि इन चीज़ों से अब कैसे निपटा जाए। तो यह मुद्दा है क्या, दरअसल ये सुर्खियों में आया क्यों है, जरा इस पर पहले बात कर लेते हैं। देखिए, हाल ही में क्या हुआ है, एक शोध हुआ है। वैसे अगर मैं बताऊं तो डूम्सडे ग्लेशियर पर लगातार शोध चलता रहा है। इससे पहले भी स्वीडिश जो साइंटिस्ट हैं वो शोध करते रहे, न्यूयॉर्क यूनिवर्सिटीज़ पर काफ़ी रिसर्च करती रही है। हाल ही में एक रिसर्च और आया है और यह जो है डूम्सडे ग्लेशियर जो स्थित है वह अंटार्कटिका में है और यहीं पर यह ग्लेशियर जो है तेजी से पिघलता जा रहा है। इसका लोकेशन क्या है हम उस पर डिटेल से बात कर लेंगे ताकि आपको वो सब चीज़ें क्लियर हो जाए। अभी आप समझिए कि अंटार्कटिका में यह ग्लेशियर जो स्थित है वह तेजी से पिघल रहा है। इसकी स्टडी हमने कैसे की? इसकी स्टडी के लिए हमने रोबोटिक्स का सहारा लिया। मैंने आपको एक रोबोटिक्स की क्लास में बताया भी था कि रोबोट जो है वो सब काम अब कर रहा है जहां पर मानव नहीं पहुंच सकता है। तो हमने एक ऐसा ही रोबोट तैयार किया है। यह रोबोट की जो आप अगर लंबाई देखें तो तकरीबन तेरह फीट का लंबाई है। तेरह फीट का एक रोबोट हमने तैयार किया है।
जो, और ये पेंसिल के आकार का होगा। इसका आकार क्या होगा, बिल्कुल पेंसिल जैसा पतला होगा। अगर आप इस रोबोट को देख रहे हैं तो तेरह फीट का ये लंबा होगा, एक पेंसिल जितना, जैसे कि मैं, मैंने जो हाथ में ये पेन पकड़ रखा है तो कुछ इतना ही पतला ये रोबोट है। इसे क्या किया वैज्ञानिकों ने, ग्लेशियर के नीचे डाल दिया है, ठीक है। जैसे कि आप देख रहे हैं ये ग्लेशियर ऊपर में है, इसके नीचे यहाँ रोबोट को डाल दिया है। अब ये रोबोट क्या हो रहा है कि ग्लेशियर के नीचे जाकर के ग्लेशियर में जो भी मूवमेंट आ रहा है उसकी स्टडी कर रहा है, वहाँ से पिक कलेक्ट कर रहा है और कैसे कैसे चेंजेज आ रहा है, ग्लेशियर कैसे पिघल रहा है, उसके लेयर में कैसे बदलाव आ रहा है, ये सब क्या कह रहा है, सिग्नल सेंड कर दे रहा है, ठीक है। यहाँ से संदेश भेज रहा है और इसके द्वारा हम स्टडी कर रहे हैं। इस फोटोग्राफ्स में और आपको बहुत क्लियर दिख जाएगा। देखिए ये ग्लेशियर है, ग्लेशियर के काफ़ी नीचे हमने इसको डाल दिया है। यही देखिए, यही रोबोट है जो यहाँ है, वही आपको यहाँ दिख जाएगा, ठीक है। यह पेंसिल आकार का है और तकरीबन तेरह फीट का है और यहाँ पर ये सारा स्टडी करके हमें दे रहा है। तो इसके माध्यम से हम इसको स्टडी कर रहे हैं। इससे पहले भी जो न्यूयॉर्क के साइंटिस्ट हैं उन्होंने एक डिवाइस तैयार किया था जिसका नाम था आइसफिन। तो इसको भी आप ध्यान रख लीजिए। एक तो पेंसिल वाला मैंने बताया ही, दूसरा है आइसफिन। आइसफिन जो है न्यूयॉर्क यूनिवर्सिटी के द्वारा एक तैयार किया गया डिवाइस था। इस डिवाइस को भी जो समुद्र के नीचे रखते थे ग्लेशियर के अंदर, और वहाँ से हम इसकी स्टडी करते थे। ओशियन सेंसिंग डिवाइस इसको कहा गया और इसके माध्यम से भी इसकी स्टडी की गई। तो आप इस पॉइंट को भी आप ध्यान रखिए, क्योंकि देखिए यूपीएससी अगर प्रश्न बनाती है तो जरूरी नहीं है कि यही पूछ ले। यूपीएससी संभव है ये सारे बात स्टेटमेंट में ही डाल दे और यहाँ से एक फैक्ट आपको दे दे, क्योंकि यह काफ़ी चर्चा में आ गया है, तो इसकी भी आपको जानकारी होनी चाहिए, ठीक है। तो यहाँ से ये सब स्टडी करके बताया जा रहा है, जिससे हमने ये पता लगाया है कि अंटार्कटिक में बर्फ की चादर पिघल रही है और वह पिघल रही है तो उसकी रफ्तार क्या है और वह किस दर से पिघल रही है, ये सब चीज़ें अभी वैज्ञानिकों को पता चला है। और इसके बाद जो आंकड़े सामने आए हैं, जो स्थिति हमारे सामने है वह काफ़ी चिंताजनक है पूरी मानव सभ्यता के लिए, पूरी पृथ्वी के लिए। अब जरा समझ लेते हैं ये ग्लेशियर जो है thwaites glacier, जरा इसके बारे में हम डिटेल से समझ लेते हैं। अगर मैं आपको इसका लोकेशन बताऊं तो आप साउथ अमेरिका अगर आप देख रहे हैं, देखिए ये साउथ अमेरिका का जो हिस्सा है, नॉर्थ अमेरिका, साउथ अमेरिका, उसके जस्ट बगल से और थोड़ा नीचे का हिस्सा अगर आप जाएंगे तो यह अंटार्कटिका पूरा पड़ता है। अब यही अंटार्कटिका, जैसे ये साउथ पोल है, ठीक है, तो इसी अंटार्कटिका में यह वेस्ट अंटार्कटिका का जो हिस्सा पड़ता है, देखिए दो अंटार्कटिका का दो हिस्सा है, एक तो ईस्ट अंटार्कटिका हो गया, उधर नहीं, वेस्ट अंटार्कटिका का जो हिस्सा पड़ता है यानी कि साउथ पोल के जो पश्चिम वाला हिस्सा है वहीं पे ये thwaites glacier है, इसे आप देख सकते हैं यहाँ पे। तो यही ग्लेशियर यहाँ पर पूरा पिघल रहा और यहीं पे काफ़ी हलचल देखी जा रही है, ठीक है। तो यह तो आप लोकेशन यहाँ पे आप इसका देख लिए हैं। अब यहाँ जरा इसके बारे में और समझ लीजिए कि यह जो है काफ़ी चौड़ा है। अगर मैं इसकी चौड़ाई की बात करूँ इस ग्लेशियर की, तो माना जा रहा है कि 120 किलोमीटर की चौड़ाई है। अब जरा आप समझ सकते हैं कि कितनी चौड़ाई है और इस लेवल का अगर ग्लेशियर पिघलता है तो फिर क्या तबाही आ सकती है, ठीक है। तो इसकी चौड़ाई हो गया 120 और यह विशाल अंटार्कटिक ग्लेशियर है जो जैसा कि मैंने बताया, तो यह पूरा इस क्षेत्र में फैला हुआ है, ये इस क्षेत्र में आकर के पूरा।
पाइन द्वीप की खाड़ी है। यह पॉइंट भी आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है प्रीलिम्स के पॉइंट ऑफ व्यू से, तो इसे भी आप ध्यान रखिए कि पाइन द्वीप की खाड़ी यहीं पे बहती है। दूसरी जो एक जानकारी आपके लिए और ज़्यादा इंपॉर्टेंट है वह है कि यह जो ग्लेशियर है यह किस सागर में स्थित है, तो अमुंडसेन में, अमुंडसेन सागर। तो यह एरिया जो पूरा पड़ता है, यह एरिया वह अमुंडसेन सागर का पड़ता है। तो अगर प्रीलिम्स में आता है तो ये दो तीन पॉइंट यहाँ से आपको आ सकता है, इसको ध्यान रखना है। अब जरा देखते हैं कि यहाँ पर कि यह जो ग्लेशियर है वह प्रति दशक यानी कि पर 10 साल में ऐसा अंदाजा है कि 1.5 इंच की औसत समुद्री जल स्तर में वृद्धि करता है। यानी कि मान लीजिए समुद्र का लेयर जो यहाँ पड़ता है, यह समुद्र का लेयर है, तो एक दशक में यह क्या करता है, 1.5 इंच जो है यह बढ़ जाता है, समुद्र का लेयर यहाँ बढ़ जाएगा। तो यह एक समस्या का कारण बन रहा है। अब समुद्र का स्तर अगर बढ़ता जा रहा है तो यहाँ का जो स्थलीय क्षेत्र है वह पानी के नीचे चला जाएगा, तो वहाँ का जनजीवन पूरी तरह से समाप्त हो जाएगा। इतना ही नहीं, और भी कई प्रभाव इसके पड़ेंगे, उस पर हम जरा डिटेल से बात कर लेंगे। एक चीज़ प्रीलिम्स के पॉइंट ऑफ व्यू से आपके लिए और ज़रूरी है, वह है ग्राउंडिंग जोन। अब ग्राउंडिंग जोन क्या होता है इसको ज़रा समझ लीजिए, क्योंकि यह यहाँ से आपके लिए आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट यह पॉइंट होता है ग्राउंडिंग जोन में। तो ग्राउंडिंग जोन सबसे पहले कहते क्या है, देखिए यहाँ पर आप नज़र डालिए इस फोटोग्राफ्स पे। ग्राउंडिंग जोन का मतलब हुआ एक ट्रांजिशन फेज होता है। ट्रांजिशन फेज का मतलब ये हो गया कि यहाँ पे ग्लेशियर है, सी लेवल है तो ग्लेशियर है, और यह ग्लेशियर उस पॉइंट पे आकर के मिलता है जहाँ से यह ग्लेशियर जो है अब समुद्र के नीचे जा रही है, ठीक है, यानी कि ग्लेशियर है और समुद्र का यहाँ जुड़ाव हो शुरू हो गया पानी का, तो इसके नीचे जब ये जाएगी तो हो गया वह ग्राउंडिंग जोन हो गया। मान लीजिए कि यह ये समुद्र हो गया और ये हो गया ग्लेशियर, तो यहाँ से अब ग्लेशियर इसके नीचे जाना शुरू हो जाएगा, तो यह एरिया जो हो जाएगा वो हो जाएगा ग्राउंडिंग जोन। ये देखिए यह एरिया जो पूरा होगा यह होगा ग्राउंडिंग जोन, यानी कि यह ट्रांजिशन फेज है। ट्रांजिशन फेज का मतलब मोटा मोटी ये होता है कि अगर दो चीज़ें हैं तो दोनों की ही जो क्वालिटी है उस क्षेत्र में नजर आएगा, यानी कि यह जो पूरा क्षेत्र है, यह जो पूरा एरिया है, इस एरिया में आपको ग्लेशियर भी दिख जाएगा, इस एरिया में आपको समुद्र भी दिखेगा। अब ग्राउंडिंग जोन जो है इस एरिया में ग्लेशियर को देखा जा रहा है कि तेजी से ये समुद्र के नीचे फ्लो कर रहा है, यानी कि ग्लेशियर तेजी से पिघल के समुद्र के अंदर जा रहा है। आप देखिए जैसे ये आइस है, आइस का फ्लो इधर हो रहा है और ये सी लेवल वाटर है, ठीक है, आप ये देख पा रहे होंगे ये सी लेवल वाटर है। तो सी लेवल वाटर से देखिए जैसे जैसे सी लेवल का वाटर जो है ऊंचाई पे बढ़ता जा रहा है और आइस फ्लो तेजी से समुद्र की तरफ जाता जा रहा है। तो एक यह कारण है। दूसरी एक चीज समझ लीजिए क्या हो रहा है यहाँ पे, यहाँ पर वार्म डीप वाटर जो है उसका फ्लो हो रहा है, यानी कि एक कारण जो इस ग्लेशियर के पिघलने का है वो तो मैंने बताया कि ग्लोबल वार्मिंग है। दूसरा एक कारण यह भी बताया गया है कई वैज्ञानिकों के द्वारा कि पृथ्वी के अंदर जो है गर्मी, उस टेम्परेचर वो लगातार बढ़ रहा है। तीसरा एक कारण है कि समुद्र का जो ये पानी है, ठीक है, अब इस एरिया में देखा गया है कि समुद्र का जो यहाँ का जो वाटर है वो वार्म वाटर तेजी से ऊपर उठ रहा है। अब देखिए यहाँ पर ये जो रेड लाइन आपको दिख रहा होगा ये वार्म वाटर है, ठीक है। अब वार्म वाटर का फ्लो जो है ये ग्राउंडिंग जोन में हो रहा है, तो वार्म वाटर अगर समुद्र के नीचे से ग्राउंडिंग जोन की तरफ बढ़ेगा तो यहाँ जो ग्लेशियर है यह ग्लेशियर तेजी से पिघलेगा ही, और यह ग्लेशियर जब पिघलेगा तो ये जो ट्रांजिशन फेज का एरिया है, ये जो ग्राउंडिंग जोन है, यहाँ पिघलते हुए ग्लेशियर समुद्र के नीचे जाएगी, और जब ये ग्लेशियर तेजी से पिघलते हुए समुद्र में मिलता जाएगा तो समुद्र का जो सी लेवल वाटर है, ये सी लेवल वाटर है, ये बढ़ता जाएगा, और इसके बढ़ने से जो स्थलीय क्षेत्र हैं वह पानी के अंदर आता जाएगा और वहाँ का जनजीवन समाप्त होता जाएगा। तो यह पूरा इसका जो है प्रोसेस है। आपको दो तीन चीज़ें याद रखनी है, जैसा कि मैंने पहले कहा, पाइन द्वीप की खाड़ी, अमुंडसेन सागर याद रखना है, दूसरा ग्राउंडिंग जोन याद रखना है। ये कुछ चीज़ें ऐसी है जो आपके लिए काफ़ी ज़रूरी हो सकता है एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। अब समझ लीजिए कि इसका प्रभाव क्या पड़ेगा। यदि ये ग्लेशियर पिघल रहा है तो हम क्यों इतने चिंतित हैं, इसका मानवीय समुदाय पर क्या प्रभाव पड़ने वाला है। देखिए, कहा जा रहा है कि जब ये ग्लेशियर पूरी तरह से पिघल जाएगा तो समुद्र के जल स्तर में आधे मीटर से अधिक की वृद्धि हो सकती है। आधे मीटर से अधिक कहने का मतलब यह होता है कि दुनिया के बहुत सारे जो तटीय क्षेत्र हैं, तटीय शहर हैं, वो समुद्र के नीचे समा जाएंगे, उनका कहीं नामो निशान भी देखने को नहीं मिलेगा। कई द्वीपीय देश जो हैं वो पूरी तरह से तबाह हो जाएंगे। अब आधे मीटर का इतना ज़्यादा महत्व है और यह उम्मीद की जा रही है कि बहुत जल्द इस तरह की स्थिति बन सकती है अगर यह नहीं रुकता है तो। उसके बाद यह क्या करता है, जैसे कि अगर मान लीजिए एक ग्लेशियर पिघलता है और तेज़ी से वो ग्लेशियर पिघलेगा तो वो उस क्षेत्र में पूरी तरह से वो अस्थिरता आ जाएगी, ठीक है। अब चूंकि जैसा कि मैंने बताया कि इसकी चौड़ाई जो है वह 120 किलोमीटर है। अब अपने आप में समझिए कि अगर ये 120 किलोमीटर की चौड़ाई है और यह पिघलना शुरू होता है तो ये सिर्फ पिघल नहीं रहा है, ये ग्लेशियर जो है सिर्फ पिघल नहीं रहा है, ये क्या रहा है, टूट भी रहा है। दो बातें अलग-अलग हैं, समझ लीजिए। एक बात तो ये हो रही है कि वार्म एयर जो आ रहा है उसको पिघला रहा है, ग्लोबल वार्मिंग के वजह से ऊपर से सन रेडिएशन आ रहा है उसको पिघला रहा है, तो वो पिघल करके एक फ्लो में समुद्र में पानी में मिलता जा रहा है वो ग्लेशियर। ये तो एक बात होगी। दूसरी बात क्या हुआ कि यह ग्लेशियर जो है जगह जगह से ब्रेक हो रहा है, तेजी से टूट रहा है, टुकड़ों में बिखर रहा है। अब इसके वजह से क्या होगा, इसके वजह से क्या होगा कि यहाँ के आसपास के जितने भी मतलब ग्लेशियर हैं उसमें भी अस्थिरता आएगी, उसमें भी हलचल आ जाएगा और वह भी फिर पिघलने लग जाएगा। और उस स्थिति में यह विकराल स्थिति और तब बन जाएगा जब इसकी चौड़ाई 120 किलोमीटर है। वहां अगर पूरा हलचल मच जाता है तो समझ लीजिए क्या हालत होगा। तो यह पूरी स्थिति बन गई है। दूसरा आप देखेंगे ये, ये फोटोग्राफ्स मैंने इसीलिए लगाया है कि आपको एक फैक्ट मैं इसका बता सकूं कि इसमें कैविटी हो रहा है। जैसे कि मान लीजिए ये ग्लेशियर पूरा है तो इसमें कैविटी देखा जा रहा है, देखिए यानी कि एक होल बन रहा है। जैसे कि हमारे दांतों में भी ऐसा बन जाता है ना, जब देखते होंगे आप डॉक्टर के यहाँ जाते होंगे, कई फोटोग्राफ्स लगे होंगे दांतों के डॉक्टर के पास, तो कैविटी बन जाता है, यानी कि कीड़े खा जाते हैं, कुछ वैसा ही इसमें बन जा रहा है। यानी कि जैसे मान लीजिए ग्लेशियर है और इसके अंदर देखिए ठीक ऐसा लग रहा है ना कि दांत के अंदर ऐसे होल बन गया हो ये, और यह क्या होगा फिर ब्रेक होगा, तेजी से पिघलेगा, यह जो है इसकी जो वहनीय क्षमता है वह कम हो जाएगी और फिर स्थिति विकराल होता चला जाएगा, यानी कि यह अस्थिर हो जाएगा और अस्थिर होगा तो पिघलेगा, समुद्र का जो जल स्तर है उसमें तेजी से बदलाव आएगा, वह तेजी से ऊपर की तरफ बढ़ेगा। अब इसका जो आकार है, मान लीजिए यह जो पूरा ग्लेशियर है इसका आकार फ्लोरिडा के आकार इतना बताया जा रहा है। फ्लोरिडा जो है अमेरिका में स्थित एक जगह है, तो इसका आकार पूरी तरह से कहा जा रहा है कि इतना बड़ा है कि जैसे कि मानो कि फ्लोरिडा है। इसकी आकार की अगर मैं आपको बात करूं क्षेत्रफल की, तो दुनिया में पैंसठ देश से अधिक बड़ा है, यानी कि पैंसठ देश का जो क्षेत्रफल है वह इस ग्लेशियर से कम है। अगर ब्रिटेन से तुलना करके मैं बताऊं तो ब्रिटेन का जो कुल क्षेत्रफल है वह दो लाख नौ हज़ार तीन सौ इकतीस है, यानी कि दो लाख नौ हज़ार तीन सौ इकतीस स्क्वायर किलोमीटर यह जो है ब्रिटेन का है पूरा क्षेत्रफल। और अगर इस ग्लेशियर की बात करूं मैं तो यह ग्लेशियर जो है लगभग लगभग उसके बराबर पे आता है और एक लाख बिरानवे हज़ार के आसपास इसका पड़ जाता है, एक लाख बिरानवे हज़ार स्क्वायर किलोमीटर में पड़ता है। अब जरा सोच लीजिए, यानी कि ब्रिटेन से थोड़ा ही कम ये पड़ता है। अब देख सकते हैं लगभग लगभग ब्रिटेन के बराबर पड़ता है और उतने बड़े हिस्से में यदि हलचल हो, उतना बड़ा ग्लेशियर अगर पिघल जाए तो जरा समझ सकते हैं आप कि किस तरह से समुद्र का जलस्तर बढ़ेगा और किस तरह से मानवीय जनजीवन को क्षति पहुंचेगा। तो इसमें कहा गया है वही बात कि कई यूरोपीय देश जो हैं डूब सकते हैं और इससे जो है जान माल की काफ़ी क्षति हो सकती है। ये तो इस ग्लेशियर के पिघलने का प्रभाव बता रहा हूँ। ग्लेशियर के पिघलने से कुछ संभावित बदलाव संभव हो सकते हैं। संभावित बदलाव जो है पूरी पारिस्थितिकी में होगी, मानवीय जनजीवन में तो होगा ही, लेकिन पूरी जो पारिस्थितिकी है, हमारा पर्यावरण है, उसमें ही कुछ ना कुछ बदलाव देखने को मिलेगा। और वो बदलाव क्या-क्या हो सकते हैं, तो जैसे कि बाढ़ की बारंबारता जो है बढ़ जाएगी, लगातार बाढ़ आना शुरू हो जाएगा। ऐसा कई जगह देखा भी जा रहा है, आपने हाल ही में पाकिस्तान में देखा होगा, जम्मू कश्मीर इसका अच्छा एक एग्जाम्पल है, क्योंकि हिमालय जो पूरा क्षेत्र पड़ता है वहाँ भी ग्लेशियर है, ठीक है। तो जम्मू कश्मीर में ऐसा देखा जा रहा है, खास करके जो कश्मीर घाटी है वहाँ पर कई बार बाढ़ बढ़ गया है, तो बाढ़ आता है, कई बार सूखा हो जाता है, यानी कि जलवायु जो पूरी तरह से वो विषम हो चुका है। और जम्मू कश्मीर का अगर मैं बताऊँ, वहाँ के हिमालय रेंज के ग्लेशियर का बात बताऊँ तो ये जो हिमालय रेंज का ग्लेशियर है वो तकरीबन 16 फीट जो है पीछे जा चुका है, यानी कि 16 फीट का जो ग्लेशियर था पूरा वह पिघल चुका है ऑलरेडी। 70% तक जम्मू कश्मीर में फसल इससे बर्बाद हुआ है। बाढ़ और सूखा तो लगातार आ ही रहा है। ये ग्लेशियर पिघलने का ये सब जो है प्रभाव देखा जा रहा है। तो यदि अगर ये ग्लेशियर पिघलता है तो पूरे वैश्विक स्तर पर इस चीज़ को देखने को मिलेगा। कोई एक विशेष क्षेत्र से संबंधित मामला यह फिर नहीं रह जाएगा। अब बाढ़ की बारंबारता तो यह बढ़ेगी, बाढ़ से किस तरह से जान माल का नुकसान होता है आप इससे वाकिफ हैं ही। अब इसके परिणाम स्वरूप और भी कुछ चीज़ें होंगी, जैसे कि नदियाँ, झीलें और समुद्र के पानी जो है अन्य स्रोत, इस सब में जो है जलस्तर में अचानक से वृद्धि आएगी। अब सभी के जलस्तर में वृद्धि आएगी तो कई क्षेत्रों में बाढ़ को तो देखा जाएगा ही। ग्लेशियर को पिघलने से जैव विविधता को नुकसान होगा। जैव विविधता को नुकसान किस तरह होगा कि मान लीजिए जीव जंतु जो हैं पानी में उनका जो है आवास है, लेकिन अगर लगातार जलस्तर बढ़ता जा रहा है तो उनका आवास एक जगह रह नहीं पाएगा। आवास जो जब भी वो बनाएंगे वह क्षत विक्षत हो जाएगा, यानी कि वे जो जीव जंतु हैं फिर उनकी स्थिति खराब हो जाएगी, वो मर जाएंगे और हमारे पर्यावरण से विलुप्त होते चले जाएंगे। दूसरी बात क्या है, पानी का बढ़ता तापमान और जलस्तर, ये दोनों चीज़ हो रहा है। एक तो जो वाटर का जो टेम्परेचर है वो बढ़ रहा है और दूसरा उसका जलस्तर उससे बढ़ता जा रहा है। ये जलीय जंतु और जलीय पादपों को प्रभावित कर रहा है। प्रभावित इस तरह से कर रहा है कि मान लीजिए जैसे कि बहुत सारे जलीय पादप होते हैं, तो इन पादपों पर जो है क्या बहुत सारे पक्षियों का जनजीवन भी निर्भर करता है। तो यदि यही नहीं रहेंगे तो वे पक्षी भी खत्म हो जाएंगे। आप देखिए किस तरह से यह जो आपको फोटोग्राफ्स दिख रहा है ये सैटेलाइट पिक से लिया गया है और इसमें बताया गया है कि ये जितने जगह आपको दिख रहे हैं ये बहुत दूर से लिया गया है। तो इन सभी क्षेत्रों पर एक वक्त में ग्लेशियर हुआ करता था, लेकिन जलवायु परिवर्तन होने की वजह से, ग्लोबल वार्मिंग होने की वजह से यह स्थिति इतना बदल गया है कि आपको यहाँ पर अब छोटे-छोटे टुकड़े में ग्लेशियर दिख रहा है, सभी जो है पानी में तब्दील हो चुका है और इससे क्या हो रहा है, सी लेवल वाटर जो है लगातार बढ़ता जा रहा है। प्रवाल भित्तियों को लेकर के भी बात की गई है कि प्रवाल भित्तियों पर भी इसका प्रभाव पड़ेगा। कैसे? तो प्रवाल भित्ति को प्रकाश संश्लेषण की जरूरत पड़ती है अपनी खाना बनाने के लिए और उसके लिए सूर्य की रोशनी चाहिए। लेकिन यदि जो है वाटर का लेयर बढ़ता जा रहा है तो वहां तक सूरज की रोशनी पहुंच ही नहीं पाएगी, तो उसको पर्याप्त मात्रा में सूरज की रोशनी मिलेगा नहीं, तो फिर वो प्रकाश संश्लेषण जो है कर नहीं पाएंगे और फिर अपना भोजन तैयार कर नहीं पाएंगे। मान लीजिए यदि ऐसा नहीं होता है तो बहुत सारे जलीय जंतु जो होते हैं वह किस पर निर्भर होते हैं, प्रवाल भित्तियों पे। तो जब यह नहीं बचेगा तो ये सारे जलीय जीव जंतु जो हैं यह भी समाप्त हो जाएंगे। और फिर इससे क्या हो सकता है, ताज़े पानी की जो मात्रा है उसमें भी कमी आ सकती है और यह हमारी बढ़ती जनसंख्या के दृष्टि से बेहद चिंताजनक है। आप जानते होंगे कि सुनते होंगे कि तीसरा वर्ल्ड वार जो होगा वह पानी के वजह से होगा। तो ऑलरेडी पानी की समस्याएं बढ़ती जा रही है, जैसे जैसे टेम्परेचर बढ़ता जा रहा है ग्राउंड वाटर लेयर जो है नीचे जाता जा रहा है, पानी की किल्लत हो रही है और उस दौरान ग्लेशियर भी पिघल रहा है और ग्लेशियर के पिघलने से जो फ्रेश वाटर है, ताज़ा पानी है, उसकी जो कमी और हो जाएगी और जनसंख्या बढ़ रही है, यानी कि पानी का डिमांड बढ़ रहा है और सप्लाई और कम होता जाएगा। तो इससे सोच सकते हैं कि एक जल संकट की स्थिति पूरे विश्व में हो जाएगी। ग्लेशियरों का महत्व क्या है जीवन में, हमारे जीवन में, मानव जीवन में, जरा आप इसे समझ लीजिए। देखिए, मीठे पानी का सबसे बड़ा जो है स्रोत मानते हैं ग्लेशियरों को, ठीक है। लेकिन ग्लेशियर अगर बचेगा ही नहीं तो मीठे पानी की प्राप्ति हमें कहाँ से होगी।
कई सारी नदियाँ जो है वह अपनी पानी के लिए ग्लेशियरों के बर्फ पर ही निर्भर होती है। खास करके हिमालय से निकलने वाली नदियाँ जो होती है वहाँ अधिकांशतः यही स्थिति देखा जाता है। और विश्व की अधिकांश झीलों के जो बेसिन का निर्माण हुआ है वह भी ग्लेशियरों के वजह से भी हुआ है। तो अगर ग्लेशियर नहीं रहता है तो इसका प्रभाव इन चीज़ों पर भी देखने को मिलेगा। दूसरा, पृथ्वी और महासागर के लिए बर्फ जो है एक सुरक्षा कवच का काम करता है। सुरक्षा कवच का काम कैसे करता है इसको जरा अच्छे से समझ लीजिए। देखिए, यह सन है मान लीजिए, ठीक है, यह सन हो गया। तो सनलाइट जब पड़ेगा यहाँ पृथ्वी पर तो ग्लेशियर पे भी पड़ेगा। तो सनलाइट के साथ क्या रेडिएशन आया, तो ग्लेशियर क्या होता है, व्हाइट होता है, ठीक है। देखिए यहाँ पे ये व्हाइट हुआ। दूसरा चमकीला होता है, ब्राइटनेस होता है, तो ये क्या करेगा, इस रेडिएशन को रिफ्लेक्ट कर देगा, ठीक है। अब इस रेडिएशन को जब इसने वापस से अंतरिक्ष में भेज दिया तो धरती क्या की कम से कम एब्जॉर्ब कर पाई सन रेडिएशन को। तो सी लेवल का जो एक जो यहाँ टेम्परेचर होगा पानी का, दूसरा धरती का जो टेम्परेचर होगा वह कम रहेगा, पृथ्वी जो है ठंडी रहेगी और इससे क्या होगा, ग्लोबल वार्मिंग की समस्या कम होगा, जलवायु परिवर्तन कम होगा, यहाँ के जो लिए है वह हमारी पृथ्वी के लिए ज़्यादा अच्छा होगा। लेकिन यदि ग्लेशियर ही नहीं बचेगा तो ये रेडिएशन जो रिफ्लेक्ट हो रहा है फिर ये नहीं हो पाएगा। यह जो सनलाइट आ रहा है वो ग्लेशियर है और पृथ्वी के लिए यह जो सुरक्षा कवच है, तो जब ये सुरक्षा कवच हट जाएगा तो सन का रेडिएशन डायरेक्ट यहाँ तक पहुंचेगा और फिर टेम्परेचर बढ़ेगा और स्थिति फिर और ज़्यादा विकराल होती चली जाएगी, यानी कि जो पृथ्वी ठंडी है वो पृथ्वी का टेम्परेचर और ज़्यादा तेज़ी से बढ़ता जाएगा। ऐसा माना जाता है कि ग्लेशियर जो है कई हज़ार साल पुराने हैं, वह इस तरह से पिघल रहे हैं, तो आप समझ सकते हैं कि ये समस्या किस तरह से विकराल होने वाली है। वैज्ञानिक रिकॉर्ड इससे मिलता है, ग्लेशियर जितने पुराने होते हैं उनकी स्टडी करके बहुत सारे साक्ष्य हमें प्राप्त हो जाते हैं और उससे हम यह पता लगा पाते हैं कि जलवायु किस तरह से परिवर्तन हो रहा है, क्लाइमेट कैसे कैसे चेंज हो रहा है, यह सब चीज़ों का हम जानकारी प्राप्त कर पाते हैं। अब ये चीज़ें जो है ये हम समझ चुके हैं कि बहुत ज़्यादा विनाशकारी चीज़ें हैं। सी वाटर लेवल जो है काफ़ी तेज़ी से इससे बढ़ रहा है, लेकिन इससे बचाव के क्या कारण हो सकते हैं? देखिए, बचाव का तो एक ही कारण हो सकता है कि ग्लोबल वार्मिंग को हम रोकें, यानी कि पृथ्वी की सतह के जो टेम्परेचर है उसे हम और ठंडा करें। इसके लिए पेरिस समझौता किया गया था। तो सभी देशों को, यह एक दो देश से नहीं होने वाला है, वैश्विक स्तर पर मिलकर इसके लिए काम करना पड़ेगा। और पेरिस समझौता जो हुआ था उस पेरिस समझौता में किए गए जितने भी शर्तें थे उसको सभी देशों को तत्परता से पूरा करना पड़ेगा। तो इस वीडियो में इतना ही, दूसरे वीडियो के साथ जल्द ही मिलते हैं। अपना ख्याल रखिए, धन्यवाद।